हेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग तो एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नया वन शॉट लेकर बच्चो चैप्टर का नाम है इको सिस्टम बच्चो चैप्टर बहुत असान है और आज हमें बहुत जादा टाइम नहीं लगने वाला मुझे लगता है दो घंटा पंदरा मिनिट के अंदर क्वालिटी के साथ ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा जो नया स्लेबर से हमारा नीट का उसमें काफी सारा पोर्शन जो है वो रिड्यूस कर दिया गया है पहले हम इसके अंदर ecological succession भी पढ़ाय करते थे, carbon cycle, nitrogen cycle भी पढ़ाय करते थे बट अब हमें वो वाला portion नहीं पढ़ना है तो बच्चो पूरा focus करना बहुत असान chapter है, पूरा का पूरा basic से पढ़ाऊंगा ठीक, तो गाइज, enough of talk, let's start, मेरी audio, video एकदम आपको clear है तो आप फटा-फट yes लिग दीजिए और हम लोग start करते हैं फटा-फट सभी लोग yes लिग दीजिए और हम लोग quality के साथ start करते हैं चलिए, yes sir भी आ गया है, तो अब हम लोग start करते हैं बच्चो, chapter का नाम है ecosystem, अगर मैं ecosystem की बात करता हूँ, तो समझेगा की ecosystem क्या होता है बच्चो, एक छोटा सा example लेता हूँ, मैं घूमने के लिए गया, एक pond में घूमने के लिए गया अब आपको मालूम है कि pond के अंदर plants भी present होंगे, जिनको आप producer बोलते हो इन plants को कोई ना कोई animal खाएगा, बिलकुल सही है और वो animals जो होंगे, वो एक biotic part है, plant भी biotic part है तो plant कैसा है, living है, animal कैसा है, living है, दोनों के दोनों कैसे है, biotic है plant खाना कहां से लेगा, photosynthesis करेगा, animal खाना कहां से लेगा, plant से खाना लेगा तो कहने का मतलब यह है कि एक time ऐसा आएगा कि plant और animal की death हो जाएगी plant का कुछ पार्ट dead हो जाएगा, animal का कुछ पार्ट dead हो जाएगा तो जब plant और animal का पार्ट dead हो जाएगा, तो इनके उपर add करेंगे decomposer कौन add करेंगे? decomposer तो decomposer क्या करेंगे? कि आप कोई भी चीज ले जा नहीं सकते आप खाली हात आए हैं, आप खाली हात ही जाएंगे, तो decomposer क्या करते हैं, जो dead plant और dead animal होते हैं, इनके शरीर में जो complex organic compound होते हैं, इनको तोड़ के inorganic compound में convert कर देते हैं, और ये inorganic compound pond में कहां चला जाएगा, soil में चला जाएगा, soil से ये nutrient वापस plant के पास जाएंगे, plant को खाएगा animal, एक time के बाद plant का part dead होगा, animal का part dead होगा, तो जो dead part है plant और animal का, उसके उपर decomposer आएंगे, वो dead part of plant और animal में जो complex organic compound होगे, उनको तोड़ के inorganic compound में convert करेंगे, वो inorganic compound वापस से pond के अंदर soil में चला जाएगा, वहाँ से वो compound जो inorganic part है, वो वापस से plant के पास जाएगा, तो इस तरीके से संसार चलता रहता है, plant, animal, decomposer, तीनो के तीनो biotic part है, तीनो के तीनो living है, soil कैसा है, non-living है, तो biotic और abiotic component हो गए, तो एक pond के अंदर दो component हो गए, एक को बोला biotic और दूसरे को बोला abiotic, तो plant, animal और micro organism जिनको मैं decomposer बोल रहा हूँ, इनकी आपस में relationship, बायोटिक component की आपस में relationship, और बायोटिक और abiotic component की आपस में relationship, तो एक ecosystem में दो component होते हैं, एक को बोलते हैं biotic और दूसरे को बोलते हैं abiotic, अब जो वो lake है, वो जो pond है, उसके आज़ पास अपना कोई temperature भी होगा, उसके आज़ पास कोई particular sunlight की availability भी होगी, उसके आज़ पास कोई अपना rainfall भी होगा, तो मैं temperature की बात करूँ, soil की बात करूँ, rainfall की बात करूँ, ये सब abiotic part होते हैं, living organism की बात करूँ, plant की, animal की, decomposer की, ये biotic part होते हैं, तो किसी भी ecosystem में दो चीजे होती हैं, एक biotic और एक abiotic, तो बच्चो, biotic और abiotic के बीच में जो inter relationship होती है, ये एक ecosystem के functional role को decide करती है, आपको यहां तक चीज़ समझ में आई, तो एक बार हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए, और मैं chapter को start करता हूँ, एक बार हमारे सम्मान में फटाफट yes लिख दीजिए, मैंने एक बहुत आम भाशा में आपको ecosystem की definition समझाई, यहां तक आपकी बात समझ में आई, तो आप एक बार yes लिख दीजिए, चलिए, अब chapter को start करते हैं, ecosystem term, अगर मैं आप से बात करता हूँ, किस ने दी थी, तो आप बोलेंगे tens ले, ठीक, father of ecosystem ecology, आप बोलेंगे odom, दो component होते हैं ecosystem के अंदर, एक component को आप क्या बोलते हैं, एक component को आप बोलते हैं, abiotic और दूसरे को आप बोलते हैं, abiotic, abiotic का मतलब हो गया, non-living component, और biotic का मतलब हो गया, living, sir, living के अंदर कौन कौन आया, बेटा, living के अंदर plants आ गए, animal आ गए, और कौन आया, और आपका micro organism आ गया, sir, non-living के अंदर कौन आया, non-living के अंदर मैं आप से कहूँ कि, किसी area का temperature होगा, वहाँ अपना कोई rainfall होगा, वहाँ अपनी कोई light या कम होगी, या जादा होगी, और वहाँ का soil, ये non-living आ गया, तो biotic और abiotic component के बीच में, आपका inter relationship, ये आपका एक ecosystem के अंदर present होता है, तो ecosystem हमें किसी जंगल में, जैसे मैं forest की बात करता हूँ, forest भी अपने आप में ecosystem है, तो मुझे जंगल में किसी को बताना नहीं पड़ता, कि deer किसको खाएगा, है ना grass उपर किसको खाएगा, tiger किसको खाएगा, भालू किसको खाएगा, सब को पता है कि हमें खुझ निकलना है, और isteach को खाना है, इस से मुझे बचके रहना है, तो forest हो गया, या मैं river की बात करूँ, या ocean की बात करूँ, ये सब ecosystem है, जो अपने आपको खुद regulate करते हैं, हम इसको regulate नहीं करते, तो जो ecosystem होते हैं बच्चों, वो self regulatory होते हैं, खुद regulate होते हैं, और अपने आपको sustain करते हैं, तो self regulatory है, और self sustainable है, ठीक, ecosystem, second slide पे हम जाते हैं, type of ecosystem, दो तरह के ecosystem है, ठीक, पहला है terrestrial ecosystem, और दूसरा है aquatic ecosystem, बच्चों terrestrial, मतलब पानी की बात नहीं करेंगे, अगर मैं बात करूँ, एक forest की बात करूँ, forest ecosystem terrestrial है, ठीक, grassland की बात करूँ, ये भी terrestrial है, ठीक, desert की बात करूँ, ये भी कैसा है, terrestrial है, एक्वेटिक की बात करूँ, अब आपका आ गया है pond, ठीक है, आपका आ गया है lake, बच्चों, lake pond से थोड़ा बड़ा होता है, और चोटा बॉडी होती है ठीक और उतनी घहरी नहीं होती ठीक आपका आगया है river नदी आगई आपकी आगई है ocean आँज आगया ठीक है आपका आगया है ashuries, ashuries का मतलब होता है जहां नदी का पानी समुदर के अंदर enter करता है उस region को आप ashuries बोलते है ठीक, नदी मतलब fresh water समुदर का पानी मतलब marine water तो जहां fresh water, marine water में enter करता है उस region को ashuries बोलते है आप लिख सकते हैं जहां पर आपका river का water enter into ocean water और इसके इलावा आपके आ गए है wetlands, wetlands का मतलब होता है कि एसे एरिया जहां पर या तो पूरे साल पानी भरा होता है या फिर तीन या चार महिने पानी भरा होता है, कुछ-कुछ जगे पर कि यहां पानी भरा हुआ है, फिर आपकी मिट्टी आ गई, फिर किसी एरिया पर पानी भरा हुआ है, फिर आपकी मिट्टी आ गई, ठीक, टाइप आफ एक्वेटिक इको सिस्टम, बच्चो एक्वेटिक इको सिस्टम जो होता है, वो दो टाइप का होता है, एक को आप बोलते हैं, लेंटिक इको सिस्टम, और एक को बात बोलते हैं, लोटिक इको सिस जहाँ पर पानी भै नहीं रहा है मतलब पानी कैसा है Standing water है जैसे आपका example हो गया pond आपका example हो गया अगर पानी भै रहा है भैती हवासा था वो जाउ उसे ढूंडो अगर पानी भै रहा है तो यह हो गया है ओशीन तो यह हो गया है Lotic Ecosystem छिक type of ecosystem हम और ecosystem के किस तरीके से type बता सकते हैं वो भी मैं अपने दर्शकों को यहां बताना चाहूँगा यह aquatic word गलत लिख दिया है type of ecosystem region के basis पर type of ecosystem ठीक, यह हमने बताया आपका lantic and lotic type of ecosystem की बात करते हैं region के basis पर मैंने आपको बोला सबसे पहले nano ecosystem nano ecosystem nano का मतलब क्या हुआ nano का मतलब बहुत छोटा एक single drop of water एक single drop of water में भी microorganism होते हैं तो एक single drop of water भी अपने आप में एक ecosystem है ठीक है तो nano ecosystem के अंधर आपका जाएगा single drop of water दूसरा ecosystem जो आपका जाएगा वो जाएगा mega ecosystem mega ecosystem mega ecosystem mega मतलब बड़ा इसमें आपके दो टाइप के आएंगे एक को आप बोलेंगे macro ecosystem और एक को आप बोलेंगे micro ecosystem ने स्टाइप ढार्ट forest जा सकता है आपका river जा सकता है आपका ocean जा सकता है यहां छोटी चीज़े जाएंगी आपका pond हो गया आपका lake हो गया ठीक तो यहां तक उसके बाद है type of ecosystem फिर से type of ecosystem दो तरह का है एक को बोलते है natural और एक हमारे द्वारा बनाया गया जिसको आप बोलते है man-made और इसी को आप बोलते है anthropogenic ecosystem दो घंटे 15 मिनट के अंदर chapter को full detail में quality के साथ complete किया जाएगा full detail में complete किया जाएगा ठीक natural ecosystem ऐसा ecosystem जो हमने नहीं बनाया already exist करता है जैसे नदी हो गई समुंदर हो गया forest हो गया grassland हो गया ठीक है तो अगर मैं आपसे यहाँ पर example की बात करता हूं natural ecosystem में दो तीन लिख देता हूं ठीक है crop field की बात करिए ठीक है आप agriculture field की बात करिए ठीक आप एक्वेरियम लेकर आजाएए आप अपने घर में जो एक्वेरियम लेकर आए हैं वो self regulatory ecosystem नहीं है उसका पानी आप बदलेंगे उसमें कौन सी मचली रहेगी यह आप decide करेंगे उसमें खाना आप डालेंगे आप उसका पानी मत बदलिए खाना मत डालिए आपकी मचलिया मर जाएंगी इसका मतलब जो natural खेती बाड़ी आप करते हैं fertilizer आप डालते हैं पानी आप देते हैं ठीक है तो अगर मैं आपके घर में छोटा सा garden है तो उहां आप उसको regulate कर रहे हैं तो जो man made ecosystem होते हैं वो self regulatory नहीं होते त तो man made ecosystem में अगर मैं आपसे बात करता हूँ आप crop field बोल सकते हैं या आप garden बोल सकते हैं आप agriculture भी बोल सकते हैं आप aquarium भी बोल सकते हैं अब आप खुछ सोचिए आपके घर में छोटा सा garden है अब या आप ये थोड़ी ना expect करते हो कि उसके अंदर उस garden में शेर आके बैटा ह है भालू भी आके बैठा है tiger भालू से कह रहा है what's up क्या है क्या हाल चाल है नहीं तो वह ecosystem बहुत छोटा है तो वहां पर जो genetic diversity मिलेगी वह आपकी क्या मिलेगी more मिलेगी या less मिलेगी बताए जरा genetic diversity आपको यहां पर more मिलेगी या less मिलेगी ठीक है तो यह self regulatory नहीं होते no self regulatory no self regulatory, least genetic diversity, least genetic diversity, यहां पर जो genetic diversity होती है बहुत कम होती है तो हमने आपको कुछ ecosystem के बच्चो types बताए ठीक है और ecosystem की आपको definition बताए next slide पे हम जाते हैं ecosystem के अंदर, किसी भी ecosystem के अंदर, forest हो, ocean हो, river हो, उसके दो part होते हैं एक होता है उसका structural part और एक होता है functional part एके करके explain करता हूँ, पहले explain करता हूँ structure part ठीक है, structure part किसी भी जंगल क्या जो बाहर का structure है, किसी भी जंगल को आप देखोगे तो आपको क्या दिखेंगे, थोड़े बड़े पौते दिखेंगे, और बहुत बड़े पौते दिखेंगे, जो बहुत बड़े दिखेंगे, उनको आप पेड़ बोल देते हो, ट्री देखते देते हो, तो मतलब किसी का भी आकार, किसी का भी external appearance, मैं कहूं कि एक forest है, ये forest ecosystem है, तो इसका आ ये देखिए, मैंने एक lake बना दिया, ठीक है, अब इस lake को मैं तीन पार्ट में divide कर देता हूँ, ये सबसे उपर वाला पार्ट, ये बीच वाला पार्ट, इसको मैंने बोला A, इसको मैंने बोला B, इसको मैंने बोला C, आप बताएए, सबसे ज़ादा light कहां आएगी, अगर मैं light की availability के बारे में बात करता हूँ, अगर मैं light की availability के बारे में बात करता हूँ, A region पे सबसे ज़ादा light आएगी, ये C region पे सबसे ज़ादा light आएगी, आप कहोगे, सबसे ज़ादा light A पर आएगी, उससे थोड़ी कम B पर और सबसे कम जो आएगी, वो आपकी C पर आएगी तो light की availability की basis पर आपने lake को three layers में divide कर दिया, जिसको आप कह सकते हो vertical layering, आपने light के basis पर तीन पार्ट में divide कर दिया, जिसको आप कह सकते है vertical layering, तो availability of light के basis पर तीन पार्ट में आपने divide कर दिया, तो vertical layering of ecosystem is called stratification, तो मैंने एक example से आपको stratification बताया, ठीक, अब जैसे आप किसी forest में enter करोगे, तो उस forest को भी तीन पार्ट में divide किया गया है, ठीक, उस forest को भी तीन पार्ट में divide किया गया है, ठीक है, उस forest को तीन पार्ट में divide किया गया है, उसमें जो सबसे bottom वाला जो region होगा, वहाँ आपको, जो सबसे bottom वाला region होगा, वहाँ आपको grass मिलेंगे और hubs मिलेंगे, थोड़ी height पर आपको जो मिलेंगे, मेरे बच्चो, shrubs मिलेंगे और जो ज्यादा height पर आपको मिलेंगे, वो आपको पेड मिलेंगे, तो forest के अंदर कोई stratification आपसे पूछे, तो उन्हें बता कि सबसे top पर आपको tree मिलेंगे, और सबसे bottom में आपको मिलेंगे ये, तो यहाँ भी vertical layering हो गई, किसके अंदर forest के अंदर vertical layering हो गई, इसी को बोलते हैं stratification, ठीक, अब हम इसका functional part जानेंगे, functional part को detail में जानने के लिए हमें next slide पर जाना पड़ेगा, आईए, अब इसको जानने के लिए, अभी आप यहाँ पर मत देखिएगा, functional part, किसका pond ecosystem, मैंने एक, मैंने कोई भी एक ecosystem लेना था, NCRT में paragraph में जो समझाया गया है, वो pond ecosystem के help से समझाया गया है, तो मुझे एक ecosystem चाहिए था, मैंने pond ecosystem आपका ले लिया है, हाँ बेटा, plant growth and development pending है, एक बारी में teacher एक ही chapter करा सकता है, living world भी pending है, है ना, अगर plant growth कराऊंगा, तो फिर कहोगे ecosystem नहीं हुआ, living world कराऊंगा, तो plan growth नहीं हुआ, तो सब chapter का number आएगा, बारी बारी से आएगा, आप बिलकुल परिशान मत हो येगा, ठीक, कुछी chapter बचे है, सब हो जाएगा, patience रखिए बना लेता हूँ, pond, तो बच्चो, सबसे पहले मैं आपका एक pond बना लेता हूँ, ये मैंने आपका बना लिया है, pond, क्योंकि मैं आपका teacher हूँ, तो ये pond मैं ही अबनाऊंगा, ठीक है, अब इस pond में, आप सबसे bottom में, आपको क्या मिलेगी, soil मिलेगी, ये रही हमारी soil, ठीक है, soil non-living है, मतलब, soil है आपका abiotic, अब chapter के starting में मैंने आपको ecosystem की definition दी थी, बिल्कुल दी थी, अब मैं उसी definition को full proof आपको explain करूँगा, और आपको बहुत मजा आएगा, देखिए गज़रा, ध्यान से देखिएगा, बचो यहां पर है आपका sun, ये रहा आपका sun, हे sun, ये देखिए, ये है sun, ठीक है, ये है आपका sun, अब मैंने पानी बनाया है, एक pond बनाया है, shallow, ठीक है, shallow का मतलब होता है, कम घहरा, more shallow, जादा घहरा, less shallow, कम घहरा, ठीक, तो pond उतनी गहरी नहीं होती, जितनी गहरी नदिय और समुन्दर होते हैं ठीक इसका मतलब यह तो नहीं कि पॉण्ड में कुद जाए ठीक है आईए अब मैंने आपको यहां पर प्लांट्स दिखाए ठीक है मैंने आपको यहां पर प्लांट्स दिखाए अब आप ध्यान से देखिएगा ये रहे आपके plants बचो पानी के अंदर plants को बोलते हैं phytoplankton पानी के अंदर plants को बोलते हैं phytoplankton तो phytoplankton वो लोग है जो sunlight को लेकर photosynthesis करेंगे तो plants पानी के अंदर जो plants होते हैं जो photosynthesis करते हैं, उनको phytoplankton बोलते हैं, तो phytoplankton एक तरीके से क्या हो गए, सर phytoplankton एक तरीके से producer हो गए है, क्योंकि ये खाना बनाएंगे, तो producer में कौन-कौन आ सकता है, phytoplankton है, जिसमें आपके die-atom आ सकते है, algae आ सकता है, submerged plant, वो plant जो पानी में डूबे होए है, या फिर free-floating plant, मतलब पानी में प्लांट डूबे होए भी हो सकते है, पानी में प्लांट सरफेस पे भी हो सकते है, पानी में प्लांट इस pond के किनारे पे भी हो सकते है, तो इस pond में submerged plant भी हो सकते है, free-floating भी हो सकते है, इसके किनारे भी भी हो सकते हैं, इसके अंदर डाइ अटम्स भी प्रेजन्ट हो सकते हैं, ये सब के सब लोग photosynthesis करते हैं, ये लोग producer हैं, यही लोग phytoplankton हैं, ठीक तो पानी के अंदर जो लोग photosynthesis करके खाना बनाते हैं, उनको आप phytoplankton बोलते हैं, और ये कैसा पार्ट हुआ, बायोटिक या एबायोटिक, आप बोलेंगे बायोटिक, बचो इनके उपर जो चीज फीड करती है, उनको आप बोलते है zooplankton, उनको आप बोलते है zooplankton, अब आप मुझे बताए, zooplankton इनके उपर feed कर रहे हैं, तो zooplankton को, zooplankton जो है आपके, वो कैसे हो गए, वो आपके heterotrops हो गए, इनमें free swimming animal भी हो सकते हैं और bottom dwellers, bottom का मतलब, bottom dwellers मतलब जो इस lake में नीचे की तरफ होंगे, bottom की तरफ होंगे, तो इनको feed किया, आपका zooplankton ने इनको feed किया, तो एक तरीके से zooplankton क्या हो गए, ये आपके हो गए है, हर भी वोरस, ठीक है, ये आपके हो गए है, हर भी वोरस, और ये भी कैसा part हुआ, ये भी आपका biotic part हुआ, ठीक, ये भी आपका क्या हुआ है, biotic part हुआ है, ठीक, अब zooplankton जो है, इसको खाया किसने इसको खाया छोटी मचली ने छोटी मचली को खाया बड़ी मचली ने छोटी मचली को किसने खाया बड़ी मचली ने खाया ठीक अब आप ध्यान से मेरी एक बात को समझेगा ठीक है जू प्लैंक्टन्स क्या हुआ सर्जू प्लैंक्टन्स एक तरीके से हो गया है user small fish क्या हुए सर smallheiko हो गया है secondary consumer ठीक है और large fish क्या हुआ बेटा सर-large fish जो हुआ है वो हो गया है tertiary consumer ठीक अब primary consumer secondary consumer और tertiary consumer बिल्कुल सही है, ठीक, और ये सब आपके heterotrops में आएंगे, zoo plankton, small fishess, laarch fish, ये आपके heterotrops में आएंगे, ठीक है, तो plants को खाया, zoo plankton ने, zoo plankton खाया, छोटी मचली ने, छोटी मचली को खाया, laarch fish ने, अब क्या होगा, सबका कोई ना कोई पार्ट डेड होगा, सब का कोई न कोई कुछ पार्ट डेड होगा, इसका कुछ पार्ट डेड हुआ, ठीक, इसका कुछ पार्ट फाइटो प्लेंक्टेंस का कुछ पार्ट डेड हुआ, जू प्लेंक्टेंस का कुछ पार्ट डेड हुआ, स्मॉल फिश का कुछ पार्ट है वो जाएगा लेकिन मर्जी हमारी चलेगी हम कालीन भया है यह वैपार हमारे हिसाब से चलता है हम कालीन भया नहीं है ठीक है हम रुपेज चौदरी है आपको पढ़ाने आए है ठीक है कि देखिए जरा ध्यान से देखिएगा यह है डेड़ पार्ट तो इस डेड़ पार्ट को आप बोलते हैं डेटराइटस ठीक लाज फिश का पार्ट डेड हो गया स्मॉल फिश का पार्ट डेड हो गया कुछ इनका पार्ट डेड हुआ होगा कुछ इनका पार्ट डेड हुआ होगा अब इस डेटराइटस पर अब यह जो डेड़ पार्ट है डेड़ पार्ट है इसके अंदर प्रेजेंट होता है complex organic compound complex organic compound तो जो आपका dead part है जो आपका dead animal है ठीक जो आपका dead part है, dead animal है, जिसको आप detritus बोल रहे हो, उनके अंदर complex organic compound है, इन complex organic compound के उपर आपके act करेंगे कौन, decomposer, decomposer इनके उपर act करेंगे और decomposer क्या करने वाले है, decomposer इस complex organic compound को, इस complex organic compound को convert करेंगे, किसमें convert करेंगे, convert करेंगे, simple organic and inorganic part में, तो complex organic compound जो की dead part में present था, उसको decomposer के द्वारा तोड़ा गया, और उसको simple organic या inorganic part में convert किया गया, और बच्चो इस process को शायद दुनिया decomposition बोलती है, इस process को दुनिया बोलती है decomposition, और ये जो organic part है और inorganic part है, ये आपका या तो water में dissolve हो जाएगा, या फिर soil में चला जाएगा, तो इदर या तो ये part कहां dissolve हो जाएगा, water में dissolve हो जाएगा, और enter into soil, enter into soil, तो बच्चो, phytoplankton पे feed किया zooplankton ने, zooplankton पे feed किया छोटी मचली ने, छोटी मचली को खाया, बड़ी मचली ने, इन सब का part जब dead हुआ, तो उस dead part को detritus बोला, उसके उपर decomposer act करे, ठीक है, decomposer ने इनके अंदर complex organic compound को simple organic and inorganic part में convert किया, जिसकी वज़े इस process को decomposition बोला, decomposer में example bacteria, fungus and flagellate है, ये simple organic and inorganic part में कुछ part पानी में dissolve हो गया, बाकी part soil में आ गया, soil से वापस इनके पास और इस तरीके से जिन्दगी चलती रहती है, जो आता है, वो जाता है, ठीक, तो अब आप मुझे बताए, यहां क्या क्या चीज़े हुई, सर सबसे पहले जो मुझे यहां देखने को मिला, सर न्यूट्रेंट साइकलिंग मेर को देखने को मिली, यहां से यहां गया न्यूट्रेंट, यहां से फिर यहां, यहां से यहां, फिर यहां से यहां, सर मुझे न्यूट्रेंट साइकलिंग देखने को मिली, बिल्कुल सही है और कौन-कौन सा फंक्शन तुझे देखने को मिला सर मुझे डिकम पोजिशन देखने को भी मिला ठीक है बेटा तुने डिकम पोजिशन प्रोसेस भी देख लिया और तुझे क्या देखने को मिला सर एनरजी का फ्लो हो रहा है यहां से एनरजी यहां जा रही है, यहां से एनरजी यहां जा रही है, यहां से एनरजी यहां जा रही है, माल लीजिये, यहां पर आपकी 1000 किलो जूल एनरजी है, याद रखिएगा, यहां से सन से प्लांट के पास जो आती है, वो 10 परसंट नहीं आती, वो 1 परसंट आती है, तो अगर 1 परसंट आत तो मुझे बताईए, प्लांड के पास कितनी आई, प्लांड के पास आई, 10 किलो जूल, सन से प्लांड के पास 10 परसेंट नहीं आती, 1 परसेंट आती है, कितनी आती है, दिवानों, 1 परसेंट आती है, तो हजार का 1 परसेंट हुआ, 10 किलो जूल, अब 10 परसेंट एनेजी ट्र पास गई 0.01 किलो जूल तो बच्चों आप देख सकते हैं इसको बोलते हैं T1 इसको बोलते है T2 इसको बोलते है T3 इसको बोलते है T4 Sir T का मतलब क्या है? T का मतलब क्या है? Nation wants to know T का मतलब है Tropic Level Tropic Level का मतलब होता है Position of Organism Position of Organism किसी भी Organism की Position को बोलते है Tropic Level तो बच्चों आप देखिए T1, T2, T3, T4 जैसे जैसे आप आगे जा रहे है T4 मतलब Higher Tropic Level T1 मतलब Lower Tropic Level तो T1, T2, T3, T4 में सबसे Higher Tropic Level है T4 और सबसे Lower Tropic Level है T1 तो Higher Tropic Level Lower Tropic Level पे Depend होता है Higher Tropic Level Lower Tropic Level पे Depend होता है Higher Tropic Level Lower Tropic Level पे Depend होता है तो मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पर Energy का Flow हो रहा है तो मैंने आपको कोई आप से पूछे कि Ecosystem का Functional Part क्या है पहला Neutrant Cycling, दूसरा Decomposition, तीसरा Energy Flow और चौथा Part है आपका Productivity चौथा Part है Productivity Sir, Productivity का मतलब क्या होता है बचो, इन Producer ने Sunlight को यूज करके जो खाना बनाया ठीक है, Sunlight को यूज करके जो Producer ने खाना बनाया जो Energy इनके पास आई, जो Biomass इनोंने गेन किया जो Organic Matter इनके अंदर आया उसको आप बोलते हैं Productivity और बाकी Productivity का Detail मैं आपको थोड़ी देर में Explain करूँगा जहां मैं आपको Gross Primary Productivity Net Primary Productivity की आप से बाते करूँगा ठीक, तो Productivity एक Simple भाषा में मैं आपको बताऊँ Simple भाषा में मैं आपको बताऊँ Food Synthesize by Producer Using Light Plants ने Light को यूज करके जो खाना बनाया उसको मैंने अभी बोल दिया Productivity Productivity तो इनकी भी होगी लेकिन मैंने अभी आपको इसके respect में Productivity आपको समझाया तो बच्चो लोगो बना दीजिए औरेंज कलर औरेंज कलर का लोगो तो यह आपका हो गया है अरे दिवाने थोड़ा दिन तो रह गया है निटका यहां फोकस कर ठीक, nutrient cycling, decomposition, energy flow, productivity यह है आपका functional part बच्चो आपको pond ecosystem की help से functional part समझ में आया तो एक बार हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए एक बार हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए आईए, next है productivity, खोल के पढ़ाऊंगा पूरा का पूरा फोकस करिएगा, productivity जो है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया एक को बोला गया, क्या बोला गया, एक को बोला गया primary productivity और एक को बोला गया secondary productivity, primary productivity को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया, gross primary productivity और net primary productivity, जड़ा समझेगा ये क्या होता है, बच्चों, gross primary productivity का मतलब क्या है, देखिए, total food synthesized by plant, total food synthesized by plant using sunlight, इसको बोलते हैं, gross primary productivity, ठीक है, किसी area पर, किसी area पर, एक particular time में, वहाँ जो plants है, उन्होंने photosynthesis करके कितना खाना बनाया, उसको बोलते हैं, gross primary productivity, तो gross primary productivity आप food के terms में बोलो, खाने से क्या मिलेगी, energy मिलेगी, ठीक है, या फिर आप organic matter की terms में बोलो, बच्चों, organic matter, समझे मेरी बात को, मैं धीरे-धीरे कोई plant था, जो पौदा था, छोटा सा था, धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है, तो उसको पानी मिल रहा है, उसको nutrient मिल रहे है, उसको sunlight मिल रही है, वो photosynthesis कर रहा है, खाना बना रहा है, वो खाना उस plant को भी मिल रहा है, वो अपने लिए खाना बना रहा है, तो धीरे-धीरे plant को portion मिल रहा है, दीरे दीरे plant बढ़ा हो रहा है, तो जैसे जैसे plant बढ़ा हो रहा है, उसका जो organic matter है वो भी बढ़ रहा है, तो आप gross primary productivity को express करोगे, या तो आप बोल दो food, उस खाने से energy मिलती है और उस खाने की वज़े से उसका organic matter बढ़ता है, तो किसी particular area में, एक particular time में, plants के द्वारा जो ख required किया गया, उसको बोलते हैं gross primary productivity, बच्चो, सारी की सारी energy, plant के पास available नहीं रहेगी, ठीक, आप जब कोई भी धंदा करते हो, तो उसमें पहले पैसा लगाते हो, ठीक, फिर आपके पास पैसा आना start होता है, फिर आप उस total पैसे में से वो पैसा minus कर देते हो, जो धंदे में खर्च हो गया, तो plant के बाद जो total energy है, वो सारी energy उसके पास नहीं रहती, उसमें से कुछ energy, respiration, यही इस साल नीट में आया था, उसमें से कुछ energy, respiration करने में खर्च हो जाती है, तो अगर मैं आप से कहूं, कि जो total energy थी, जिसको आपने बोला GPP, plant ने photosynthesis करके, जो total energy थी, जो total food था, उसको बोला GPP, उसमें से वो energy निकाल दो, वो energy निकाल दो, जो खर्च हो गई, कहां पर, respiration में, energy utilized in respiration, जिसको आप बोलते हो, respiratory loss, जिसको आप बोलते हो, respiratory loss, तो GPP में से, respiratory loss निकाल दो, अब जो plant के पास बची है, अब जो plant के पास बची है, उसको बोलेंगे, net primary productivity, तो plant के पास, जो available है, ये available है, अब, जो plant के पास available है, available at plant, वो है, net primary productivity, अब आप मुझे बताईए, plant से, heterotrop के पास, GPP जाएगी, या NPP जाएगी, लिख के बताईए, plant से, heterotrop के पास, GPP जाएगी, या फिर NPP जाएगी, एक बार आप लिख के बताईए, तो, gross समझ में आ गया, net समझ में आ गया, secondary productivity क्या है, secondary productivity क्या है, NPP जाएगी, बच्चों, मैं, मैं मान लीजिये, plants को खा रहा हूँ, मैं heterotrop हूँ, तो, बच्चों, मैंने आज आलू पालक खाया, मैंने आज डाल खाई, मैंने आज रोटी खाई, ठीक है, मैंने आज पालक खाया, तो, पालक खाने के बाद, मैं heterotrop हूँ, मेरे अंदर जो energy आई, मेरे अंदर जो organic matter gain हुआ, ठीक है, उसको बोलते है, secondary productivity, तो secondary productivity क्या हुआ, organic matter, energy, synthesize by hetero-trops by using, by using net primary productivity, ठीक है, तो net primary productivity जो होती है, वो आपकी goes to, कहां जाती है, hetero-trop में जाती है, इसको use करके, hetero-trops, जो organic matter gain करते हैं, उस organic matter को आप बोलते है, secondary productivity, बच्चों, ये आपको मैंने productivity में difference बताया, अब छोटे-छोटे, आसान-आसान point, productivity को measure करते हैं, पर gram square, पर year, अब आप देखिए, ठीक है, year आपका लिखा है, मतलब एक time period की बात की है, ठीक है, kilo calorie per meter square, ठीक है, पर year, तो ये इसकी आपकी unit हो गई है, किन-किन factors पर productivity effect करती है, बच्चो, अगर plant की photosynthetic efficiency अच्छी है, अगर plant की photosynthetic efficiency अच्छी है, plant जो है, दबा कर photosynthesis कर रहा है, तो उसकी जो productivity होगी, P का मतलब है productivity, वो high होगी या low होगी, high होगी, availability of light, बैजिन plants के पास light पर्याप्त मातरा में नहीं आ रही है, वहाँ photosynthesis भी better नहीं होगा, तो जब photosynthesis अच्छी तरीके से नहीं होगा, तो productivity भी कम हो जाएगी, तो अगर light की availability जादा है, तो बच्चो, productivity भी क्या है, जादा है, ट्रॉपिकल rain forest, वो एरिया होते है, जहाँ पर light बहुत जादा आती है, इक्वेटर, भूमद रेखा के पास जो रीजन मिलता है, उनको आप ट्रॉपिकल rain forest बोलते हैं, ट्रॉपिकल rain forest पर light की availability जादा है, as compared to temperate and arctic region, इसलिए सबसे जादा productivity, ट्रॉपिकल rain forest के अंदर मिलती है, तो ट्रॉपिकल rain forest most productive ecosystem है, क्योंकि यहाँ sunlight की availability बहुत जादा होती है, ठीक है, अब NCRT में question mark लगा के पूचा है, कि सर जो deep sea होते हैं, वहाँ पर productivity कम क्यूं है, आप मेरे को खुद बताईए, जो deep sea होते हैं, वहाँ पर sunlight नीचे नहीं पहुँच पाती, बैस समुंदर में नीचे तो sunlight पहुँची नहीं पाएगी, तो समुंदर में नीचे आपके heterotrops जादा मिलेंगे, क्योंकि समुंदर में नीचे sunlight नहीं पहुच पाती, तो एक deep sea में light की जो availability है, light की जो availability है, वह आपकी काफी low है, तो इसकी वज़े से photosynthesis वहाँ पर नहीं है, तो deep sea में आपके जादा consumer मिलेंगे, आपके जादा consumer मिलेंगे, आपके producer नहीं मिलेंगे, तो जब light की ability कम है, तो वहाँ productivity कम है, और वहाँ पर nitrogen बहुत कम मिलता है, मतलब nitrogen वहाँ पर limiting है, तो NCRT में लिखा था कि deep sea में productivity limiting क्यों होती है, अपने teacher से पूछिए, teacher ने आपको दो करण बताए, एक तो light की availability कम है, दूसरा वहाँ पर nitrogen आपका कम मिलता है, ठीक, desert least productive, desert में भी productivity बहुत कम है, ठीक, पानी भी वहाँ कम मिलेगा, nutrient ज़ादा मिलेंगे, तो productivity भी ज़ादा होगी, ठीक है, terrestrial region के अंदर, जो productivity है आपकी, वो 115 billion tons है, ocean में 55 billion tons है, तो total biosphere की productivity इन दोनों को add कर दीजिए, तो आपका आएगा 170 billion tons, अब आपने एक चीज़ सुनी होगी, coral reef, आपने एक चीज़ सुनी होगी, coral reef, आप ज़्यादा भैतर समझेंगे, थोड़ा सा ये geological portion है, ये आपने सुना होगा, एक invertive rates होता है, जिसको आप बोलते हैं, निडेरिया, बच्चों, निडेरिया के जो members होते हैं, उनकी shell में, calcium carbonate present होता है, निडेरिया invertive rates हैं, तो आप मुझे से ज़्यादा expert मत करना, कि मैं निडेरिया explain करूँ, क्योंकि ये जो लॉजी का portion है, निडेरिया invertive rates है, इनके जो members होते हैं, उनके शरीर में, calcium carbonate की shell होती है, तो पानी के अंदर, आपका, ये जो निडेरिया है, shells है, ये calcium carbonate वाली shells है, और इन shells में आपके present है algae, ये algae वहाँ पर photosynthesis करेंगे, तो एक ऐसा region जहाँ पर बहुत सारा calcium carbonate मिलता है, इन दी form of shells of निडेरिया, वहाँ algae पाये जाते हैं, जो photosynthesis करते हैं, ऐसे region को बोलते है coral reef, ऐसे region को बोलते है coral reef, तो बच्चो, aquatic ecosystem में सबसे ज़्यादा productivity, coral reef region में होती है, terrestrial ecosystem में सबसे ज़्यादा productivity, tropical rainforest में होती है, यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई, तो एक बार आप हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए, यहाँ तक की पढ़ाई आपको सम्मान में आई है, तो आप हमारे सम्मान में एक बार yes लिख दीजिए, तो बच्चो, मुरको एक एक करके यह सारी चीज़े explain करनी है, मैंने आपको अभी क्या explain किया, मेरे बच्चो, मैंने आपको productivity explain किया, अब मुझे यह तीनो process explain करने है, energy flow, decomposition, nutrient cycling, एक एक करके मैं आपको explain करता हूँ, अब मैं आपको decomposition explain करूँगा, तो सभी लोग heading डाल दीजिए, decomposition, मैं भी डाल देता हूँ, और आप भी डाल दीजिए, ठीक, यह लीजिए heading, decomposition, decomposition, तो आप heading डाल दीजिए, decomposition, decomposition आज आईए थोड़ा सा गर्मी कर दो हाँ तो अब मैं आपको बोला decomposition बच्चो जब आप सोईल को देखते हो ठीक है बंदी कर दो उसको नहीं तो डिस्टरब होगा भाद आज आओ तो खाम हो रखा है अब है आपका decomposition प्रोसेस तो मैं आपको soil बनाता हूँ पहले यह है soil का surface यह है आपका soil का surface बच्चो soil में different layers होती है ठीक है soil के अंदर different layer होती है जैसे soil की सबसे उपरवरी layer को बोलते है O उसके नीचे A फिर B फिर C फिर R यह soil की different layers होती है आपने कभी घर में gardening की होगी तो जब भी आपने फावडा लेके मिट्टी को खोदा होगा फसर लगाने के लिए तो आप जितना नीचे खोदते वे जाओगे तो जो पत्थर होंगे उनका साइज छोटा होता जाएगा या बड़ा होता जाएगा स्मॉल या फिर लार्ज लिख के बताईए तो soil की different layers होती है on the basis और बहुत सारे criteria हो सकते है पार्टिकल साइज हो सकता है ठीक है इन layers के नाम नहीं लिखूंगा क्योंकि नाम NCRT में नहीं है देखिये जैसे यह पहली layer हो गई यह दूसरी layer हो गई यह तीसरी layer हो गई जैसे इस layer को मैंने बोला O इसको मैंने बोला ऑ इसको मैंने बोला B इसको मैंने बोला C, उसके बाद है R and so on, ठीक है, अब आपका यहाँ पर उपर रखा हुआ है, ठीक है, यह देखिए जरा, यह यहाँ पर आपका सॉयल के सरफेस पर रखा हुआ है, डैड पार्ट, तो यह जो सॉयल के सरफेस पर आपको दिख रहा है, यह डैड पार्ट है, तो इसको मैंने लिख दिया है, डैड पार्ट है, किसका है, प्लांट का है, या फिर किसका हो सकता है, एनिमल का हो सकता है, तो सॉयल के उपर बहुत सारा डैड पार्ट है, प्लांट का और एनिमल का, उसको मैंने रिप्रेजेंट कर दिया एक पिंक कलर के गोले से, और इस dead part को, मेरे बच्चों, आप बोलते हैं detritus, इसको आपने बोला detritus, तो बच्चों, ये जो detritus है, इसका size देखिए कितना बड़ा है, इसका size बहुत बड़ा है, ठीक है, इसका size आपका बहुत बड़ा है, मतलब ये आपका काफी large size है, ये आपका कैसा है, ये आपका काफी large size है, ठीक, तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले इसके उपर act करते हैं, कौन act करते हैं, detrivorus, तो सबसे पहला होता है आपका fragmentation, fragmentation of detritus by detrivorus, सर, इसका क्या मतलब हुआ, इसका क्या मतलब हुआ, detrivorus में आपका आ गया है, अर्थ वॉन, जो बड़ा, कोई भी dead part of plant और animal, जिसका particle size बहुत बड़ा था, जिसका fragment size बहुत बड़ा था, उस dead part और dead animal को आपने detritus बोला, इसके उपर आपके act करे, detrivorus, for example, earthworm, तो earthworm ने fragmentation किया, मतलब जिसका size पहले बड़ा था, उसको छोटे-छोटे part में divide कर दिया, उसको छोटे-छोटे part में divide कर दिया, उसको छोटे-छोटे part में divide कर दिया, अगर कोई आप से पूछता है कि fragmentation of detritus का क्या मतलब है detritus का particle size बड़ा था, large fragment था, उसके उपर detrivorus ने add किया detrivorus का example हो गया earthworm, detrivorus वो होते हैं जो detritus पर add करते हैं और particle size को छोटा कर देते हैं, तो अब आप जब देखेंगे अब आप जब देखेंगे, तो आपको देखिए, particle size जो होगा, पहले से छोटा दिख रहा है यह देखिए, पहले से छोटा दिख रहा है, इस process को आप बोलते है fragmentation of detritus by detrivorus, यह सबसे पहला process हुआ, ठीक, तो यहाँ मैं कह सकता हूँ यह जो चीज आपको दिख रही है, इसकी labeling होगी fragmented detritus, इसको बोलेंगे fragmented detritus detritus, बचो यहाँ तक की पढ़ाई समझ में आई, तो एक बार हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए, यहाँ तक की पढ़ाई आपको सम्मान में यस लिख दीजिए, जितने भी लोग बैटे हैं, सारे के सारे जमे रहना, दो घंटे 15 मिनट के अंदर quality के साथ chapter complete करूँगा, जायेगा मत, क्योंकि बहुत ज़दा time नहीं लोगा बेटा, और पूरा detail में बताऊँगा, ठीक, यह process आपका हो गया, अब यह जो fragmented detritus है, इसके उपर, मेरे बच्चो, दूसरा process हुआ, सर दूसरा process क्या हुआ, दूसरा जो process हुआ, उसको मैंने ब बोला, leaching, leaching का क्या मतलब होता है, leaching का मतलब होता है, इस fragmented detritus में, अगर कोई, water soluble, inorganic substance है, water soluble, inorganic substance, इस fragmented detritus में, water soluble, inorganic substance है, वो move कर जाएगा, move into, कहां move करेगा, सर, lower layer of soil, soil में इतना नीचे चला जाएगा, कि वो अब plant के लिए available नहीं होगा, भही, जब आप खड़ा खोते हो, तो plant की root, एक soil में एक particular region तक ही तो होगी, आप नीचे तक खड़ा खोते जाओ, वहाँ से तो पानी निकलना सुरू हो जाएगा, वहाँ थोड़ी ना plant की roots पहुच पाती है, तो यहाँ से कुछ water-soluble-inorganic substance, soil की lower layer में चले गए, soil की lower layer में चले गए, माल लीजे यह देखिए, यहाँ पे चले गए, तो यह है आपका water-soluble-inorganic substance, जो soil की top layer से lower layer में चला गया, और वहाँ पर वो precipitate हो जाएगा, वहाँ पर वो precipitate हो जाएगा, in form of unavailable salt, unavailable salt, इस process को बोलते हैं leaching, water, soluble-inorganic substance, धर्ती मा की उपर वारी layer से पानी के साथ नीचे चले जाते हैं, ठीक है, पानी के साथ, किसकी help से आते हैं, अगर कोई पूछे, with the help of water, with the help of water, इसको बोलते हैं, percolate होना, percolate होना, ठीक है, water-soluble-inorganic substance moves और percolate with the help of water to lower layer of soil, और वहाँ पर unavailable हो जाता है, plants के लिए, ठीक, ये process था आपका leaching, अब क्या होगा, अब, अब इसके बाद क्या होगा, देखते हैं, इसके बाद आपका क्या होगा, इसको हम यहाँ से copy कर लेते हैं, अब देखिए, अब जो चीज आपकी बची है, मेरे बच्चो, अब जो चीज आपकी बची है, जिसको मैं fragmented detritus बोल रहा हूँ, जिसको मैं क्या बोल रहा हूँ, fragmented detritus, fragmented detritus, fragmented detritus में क्या present है, इसमें क्या present है, सर, इसमें present है complex organic compound, बिल्कुल सही, इसमें present है complex organic compound, अब इस complex organic compound पर, अब इस complex organic compound पर, क्या होगा, वो भी आप देख लीजिए, अब इस complex organic compound पर, तीसरा process होगा, जिसको आप बोलते है, catabolism, catabolism का मतलब क्या होता है, catabolism का मतलब होता है, breakdown of complex organic compound, complex organic compound, इसमें जो complex organic compound है, उनका breakdown होगा, सर, breakdown कौन करेगा, आप करोगे, नहीं बेटा, ऐसे नहीं बोलते, इनका breakdown करेंगे, आपके saprophytic decomposers, saprophytic decomposers, जिसमें आपके bacteria आएंगे, आपके fungus भी आएंगे, जिनको आप microorganism बोल रहे हैं, आपका bacteria आगया, आपका fungus आगया, अब complex organic compound जो धरती मा में present है, उसका catabolism होगा, complex organic compound जो की detritus में present है, उसको तोड़ा जाएगा, तो उसको तोड़ा जाएगा, देखिए जरा, तो जब वो तूटेगा, जब वो तूटेगा, तो कैसे तूटेगा, ध्यान से देखिएगा, उस complex organic compound को, उस complex organic compound का breakdown हुआ, किसमें breakdown हुआ, simple organic compound में breakdown हुआ, तो मैंने उस complex organic compound का breakdown किया, किसमें breakdown किया, simple organic compound, सर आपने दो बार simple organic compound क्यों लिखा, बचों complex organic compound का, जब breakdown होगा, तो वो break हुआ, simple organic compound में, उनमें से कुछ simple organic compound फर्दर break करेंगे, और convert हो जाएंगे, simple inorganic compound में, एकदम से convert हो जाएंगे, तो complex organic compound किसमें convert हुआ, simple organic compound में, complex organic compound किसमें convert हुआ, simple organic compound में, और कुछ simple organic compound, immediately किसमें convert हो गए, immediately किसमें convert हो गए, immediately convert हो गए, simple inorganic compound में, तो complex organic compound से, simple organic compound बनना, और simple organic compound से, simple inorganic compound बनना, ये काम decomposer के द्वारा हुआ, और इस process को आप बोलते हैं, mineralization इस process को आप बोलते है mineralization तो आप चाहो तो इसको fourth भी लिख सकते हो ठीक है आप इसको बोलते है mineralization ठीक यहां तक समझ में आया तो yes लिखिए कुछ simple organic compound है जो एकदम से inorganic compound में convert नहीं होते बहुत धीरे धीरे inorganic compound में convert होंगे बहुत धीरे धीरे बहुत ही धीरे धीरे inorganic compound में convert होंगे बहुत धीरे बहुत धीरे बहुत धीरे slow very slow slowly very slow बहुत ही धीरे मतलब कुछ complex organic compound simple organic compound में convert होते हैं और immediately simple organic compound simple inorganic compound में convert होते हैं इस process को बोलते है mineralization कुछ complex organic compound simple organic compound में ही रहना पसंद करते हैं ये inorganic compound में conversion बहुत slow करते हैं ये जो simple organic compound है इस simple organic compound को बोलते हैं humus और इस process को बोलते हैं humification तो ये सब process एक साथ होते हैं simultaneously होते हैं mineralization भी चल रहा है humification भी चल रहा है breakdown भी चल रहा है तो ये जो चीज बनेगी इसको humus बोलेंगे इस process को humification बोलेंगे अब आप मुझे बताओ ये जो humus है ये जो humus है organic compound है इसको inorganic compound में convert करना हर microbes के बसकी बात नहीं है इसका जो decomposition rate है लिख के बताओ fast है ये slow है इस simple organic compound का further decomposition rate fast है ये slow है लिख के बताओ fast है ये slow है लिख के बताओ आप बोलोगे slow decomposition rate slow decomposition rate है इसका मतलब ये further decompose नहीं होती बहुत सारे microbes के द्वारा काफी सारे microbes इसका further decomposition नहीं कर सकते इसका मतलब humus microorganism के लिए resistant है तो ये क्या है resistant to resistant to microbial action कैसी हो तुम मैं डार्क हूँ कैसी हो लाइटली acidic हूँ एमोर्फस हूँ collidal हूँ water को hold कर सकती हूँ collidal हूँ तो है humus आप कैसे हो मेरे अंदर रिजर्वायर है किसका न्यूट्रेंट का तो ये रिजर्वायर है है न्यूट्रेंट का न्यूट्रेंट का सोर्स है यही तो यूस की जाती है खेतों में न्यूट्रेंट का सोर्स है slightly acidic है डार्क है एमोर्फस है कॉलाइडल है कॉलाइडल का मतलब यह water को hold करने से लिया गया है ठीक है resistant to microbial action slow decomposing rate और ये बात भूली गई है इसके लिए humus के लिए तो बच्चो सबसे पहले आपका complex organic compound simple organic compound में convert होगा वो simple organic compound immediately in organic compound में convert हुआ तो process को बोला mineralization इस state में रहा काफी time तक तो बोला humification एक समय ऐसा आएगा कि कई कई बहुत सारा time खतम होने के बाद ये भी इसमें convert होगा बट वो रातो रात नहीं होता कोई बिच्ची जरातो रात नहीं मिलती बेटा efforts लगाने पड़ते हैं ठीक है यहां तक समझ में आई पढ़ाई तो हमारे सम्मान में एक बार यस लिग दीजिए यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई एक बार आप यस लिग दीजिए अब आप देखिए अब यह जो आपका हुआ था यहां पर minerization process होऊ था तो आपके non minerals ही produce होंगे और minerals ही produce होंगे minerals में आ गया potassium और calcium non minerals में CO2 और water factor affecting decomposition ठीक है यह productivity और decomposition बहुत important है यहां से neat में question आते हैं ठीक है? सर पब्लिक प्लेस में जाने से डर लगता है, तो बेटा पब्लिक प्लेस में जाना ही क्यों है? जब सारा का सारा काम एक कमरे पे हो सकता है, तो पब्लिक प्लेस पे क्यों जाना? हमें पढ़ाई करनी है, और पढ़ाई हमारी कमरे पर हो सकती है. सारे काम कमरे पे होते हैं आप खाते कमरे पे हो नाते कमरे पे हो मूवी कमरे पे देखते हो पढ़ाई कमरे पे करते हो तो पब्लिक प्लेस पे जाना ही क्यों है बेटा आओ आजाओ Factor Affecting Decomposition Factor Affecting Decomposition बच्चो पहला फैक्टर है Chemical Composition of Detritus मतलब जिस चीज का आपको Decomposition करना है उसके Chemical Composition पे भी Decide होता है कि Rate of Decomposition Slow होगा या Fast होगा अगर Detritus का Composition Lignin है या फिर Kytin है मतलब जो Detritus है जो Dead Part है प्लांट का और Animal का उसका Composition अगर Lignin है Kytin है तो भाई Decomposition बताओ कैसा होगा Fast होगा या Slow होगा आप बोलेंगे Slow होगा अगर उसका Nitrogenous Compound या मैं कहूं Simple Sugars या Amino Acid है तो Rate of Decomposition जो होगा वो आपका Fast होगा 20 से 25 डिगरी Celsius ये तापमान आपको चाहिए तो आपका Decomposition Fast होगा इसलिए जो ठंडी जगह होती है Arctic Region वहाँ तापमान कम होता है इसलिए वहाँ Decomposition Slow होता है लेकिन जो Tropical Region है जहाँ तापमान ठीक ठाक है वहाँ Decomposition Fast है तो Tropical Region में अच्छा Decomposition होगा देन उससे कम Temperate देन सबसे कम Arctic ठीक Moisture भी चाहिए Decomposition करने के लिए अगर अच्छा Moisture अवलेबल है तो Decomposition Fast होगा तो दो फैक्टर जो सबसे important है Decomposition के लिए Most important factor वो है Temperature and Moisture वो है आपका Temperature and Moisture Aeration मतलब आपको Oxygen चाहिए तो Aerobic Condition में Decomposition Fast है Anaerobic Condition देखिए Anaerobic Condition और Low Temperature Low Temperature पे Decomposition Slow है Low Temperature और Anaerobic Condition में Decomposition Inhibit होता है तो Decomposition Inhibit हो रहा है तो अगर कोई आपसे पूछे कि Low Temperature और Anaerobic Condition में Complex Organic Compound का Breakdown होगा या Complex Organic Compound इखटे होते जाएंगे Build-up होता जाएगा Complex Organic Compound का Breakdown होगा या वो Build-up होते जाएंगे लिख के बताओ जब Decomposition नहीं नहीं है तो Complex Organic Compound इखटे होते जाएंगे Build-up होते जाएंगे ठीक है आपका Build-up होते जाएंगे Warm मतलब ठीक ठाक तापमान होगा Warm and Moisture जो होगा वो Decomposition को Favor करेगा Warm मतलब Temperature से आगया Warm Temperature और Moisture जो होगा वो Decomposition को Favor करेगा तो बच्चो एक कहानी यहां पर खतम हुई तो एक कहानी खतम इसलिए होती है ताकि हम दूसरी कहानी शुरू कर सकें पूरा फोकस करिएगा है ना एक पंदरा तक Quality के साथ खतम करेंगे ठीक है आजाएए एक पांच तक Chapter खतम करेंगे और 10 मिनट में हम Next PYQ Question को Complete करेंगे ठीक है आजाएए अब मैं Energy Flow की बात करता हूँ तो जो Total Energy होती है उसमें करीब Less Than 50% ठीक है जो Total Light है जो Total Light है उसकी भी Less Than 50% अवलेबल पॉर प्लांट्स जिसको आप बोलते हैं P.A.R. P.A.R. जिसको आप बोलते हैं पोटो सिंथेटिक Active Radiation और इसमें से भी बच्चों इसमें से भी 2 से 10% आपकी Utilize होती है Utilize in Food Synthesis By Plant तो करीब इतनी Photosynthesis के लिए अवलेबल है बट प्लांट सारी यूज नहीं करता इसकी भी 2 से 10% यूज करता है Food Synthesis के लिए मतलब जिसको आप बोलते हैं Gross Primary Productivity तो अगर कोई आप से पूछे कि Gross Primary Productivity में Plant कितनी परसेंट लेगा तो आप कहोगे 2 से 10% और बाकी कहां गई सर बाकी जो है Rest of the light Rest are Reflected by Clouds और Absorbed by Gases Absorbed by Gases ठीक तो एक चीज तो आपकी ये हो गई ठीक Sun last 25 days में 630 प्लस कैसे लाएं बताओंगा बेटा अभी तो मेरे लिए इंपोर्टेंट है शायद लेक्चर लेना है ना तो अभी मैं लेक्चर पर फोकस करता हूं बाकी last में कैसा लाएं इसके लिए तो पूरे साल टीचर्स की इतनी सारी मोटिवेशनल वीडियो इतनी सारी स्टाटेजी आई हैं आप यूटूब पे चले जाएए आप लिखिए ठीक है वहां कुछ भी लिख दीजिए आप उसमें से कोई भी वीडियो देख लीजिए अभी ज्यादा जो इंपोर्टेंट है मेरे लिए वह इस चेप्टर को पढ़ाना है तो जो बच्चा है बैठा हुआ है वह इसको पढ़ने के लिए आया है ठीक चलिए इनफ आफ टॉक आजाओ अब ध्यान से समझेगा energy flow related to law of thermodynamics अब NCRT में लिखा है कि energy का जो flow होता है वो thermodynamics के law से related है अब मैं physics chemistry का master तो हूँ नहीं तो law of thermodynamics आप मुझसे तो expert करेंगे नहीं कि मैं आपको पढ़ाऊँगा लेकिन जितना जरूरी है biology point of view से जो NCRT कहना चाती है कि energy के flow को first law of thermodynamics and second law of thermodynamics से relate करके बच्चों को समझा दीजिए ठीक वो मैं आपको समझा देता हूँ बच्चों एक चीज है plant plant को खाया grass उपर ने grass उपर को खाया frog ने rock को खाया snake ने snake को फाड़ा बड़ ने प्लांट ग्रास उपर frog snake बड़ यह मैंने आपका यहां पर बनाया है बच्चों प्लांट क्या है बई प्लांट है producer ठीक है grass उपर क्या है grass उपर है आपका हर्बी वोरस यह है हर्बी वोरस जिसको मैं बोल सकता हूँ primary consumer ठीक है अब यह क्या है यह है secondary consumer कार्णी वोरस यह क्या है यह है tertiary consumer और यह क्या है यह है आपका quaternary consumer quaternary consumer ठीक अब यह मासा हारी है इसने सबसे पहले मास इसने खाया तो यह कौन हुआ मेरे बच्चों यह हुआ primary carnivorous यह हुआ primary carnivorous यह हुआ secondary carnivorous यह हुआ tertiary carnivorous ठीक यह tropic level T1 यह T2 यह T3 यह T4 यह T5 यह higher tropic level हुआ और यह lower tropic level हुआ ठीक है अब पूरा का पूरा focus करना यह जो energy का flow हुआ अगर यहां पर 10,000 किलो जूल है sun के पास तो बच्चों plant के पास 1% आईगी मैंने आपको बताया था तो इसके पास आई है 100 ठीक है इसके पास गई है 10 इसके पास 1 इसके पास 0.1 इसके पास 0.01 अब फस्ट लॉग क्या कहता है energy थर्मोडामिय का फस्ट लॉग क्या कहता है energy can't be created or destroy energy can't be created or destroy but it change its form ऐसे कुछ कहता है कि energy जो होती है ठीक है अरे सर कभी न कभी तो घर से बाहर निकलना होगा अरे दिवाने अभी घर से निकलने का समय नहीं है जब need का exam होगा तब घर से निकलना ठीक है तो अभी एक डम आराम से बैठ समझ में आया पढ़ाई कर ले मेरे पास बहुत important काम है computer वाले भया को बोलूँगा इसको block कर दो एक मिट में block हो जाएगा फिर कमरे पर बैठे रहना समझ में आया लेकिन मेरे पास बहुत important काम बहार बेटा सब घर के अंदर पढ़ाई कर रहे हैं energy can't be created or destroy but it change its form लुखे पढ़ ले energy can't be created destroy it can't be created or destroy but it change its form बच्चों जब sun के पास जो energy होती है वो light energy होती है plant क्या करता है photosynthesis करता है और plant photosynthesis करके जो sun की energy होती है light energy उसको convert कर देता है उसको convert कर देता है किसमें convert करता है chemical energy of food तो आप देखिए energy की एक form दूसरी form में convert हो गई light energy जो थी sun के पास उसको एक form से दूसरे form में convert किया और किस ने किया plants ने किया तो इससे first law of thermodynamic proof हो गया बच्चो second law of thermodynamic क्या है ध्यान चे समझेगा पूरी की पूरी energy आगे नहीं जाती ये जो आपको h दिख रहा है इस h का मतलब है heat तो यहां से सारी energy यहां नहीं गई energy heat की form में loss होई energy heat की form में loss होई तो बच्चो जो energy heat की form में loss हो रही है वो energy system में available नहीं है system वो energy system में available नहीं है वो energy surrounding में चली गई अब आप मुझे बताइए क्या वो energy work done करने के लिए available होगी yes or no लिखके बताइए the energy which is lost in the form of heat is not available for work done true or false बताइए जो energy heat की form में loss होगई surrounding में वो energy system में work करने के लिए available नहीं है true or false बताइए बिलकुल सही बिलकुल सही बहुत बढ़े आपको मिलता है एक रुपे का clinic plus बहुत बढ़े बहुत बढ़े आपको मिलती है टेल की CC जम के टेल लगाए बेटा दिन में लगाए दुफैर में लगाए रात में लगाए ठीक है तो वो energy surrounding में जाएगी और वहां create करेगी क्या disturbance, disorder, entropy तो second law क्या हुआ? energy, energy release in form of heat not available for, for work and it release into surrounding and create disorderness, randomness जिसको हमने बोला entropy तो I think second law से relate हो गया है यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए sun is ultimate source of energy, तारी energy का जो source है वो sun है और energy का जो flow है वो unidirectional है या bidirectional है? बताईए, energy का जो flow है वो unidirectional है या bidirectional है? सर, energy का जो flow है वो unidirectional है? तो एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पर 10% energy जाती है यह बताया था lindman law तो आपका lindman एक scientist है एक सहाब है उन्होंने law दिया था उसको बोलते है 10% lindman law 10% lindman law क्या कहता है? यह कहता है कि only 10% energy transfer from one ट्रॉपिक लेवल to another अरे दिवाने यहां देख कितना important चल रहा है producer के example लिखे हुए है कि terrestrial में producer कौन होते है herbaceous and woody plant, aquatic में phytoplanktons, algae, ठीक है फिर herbivorous, insect, bird, mammals, terrestrial में, aquatic में molluska food chain क्या है? फूर चेन क्या है? एक chain है where, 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 where a particular organism eat or eaten by others मतलब एक chain है जहां पर एक organism कुछ खाता है किसी animal को या किसी भी organism को खाता है और उस organism को भी कोई दूसरा खाता है तुम अगर किसी को खाओगे तो तुम्हें भी कोई न कोई खाएगा ठीक है? तो where a particular organism eat or eaten by others बिलकुल सही यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई है तो आप एक बार हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार यस लिख दीजिए डीप सी हाइडरो थर्मल इको सिस्टम समुंदर में बहुत नीचे light absent है ठीक? और आपके consumer जादा मिलेंगे तो light तो absent है इसका मतलब खाना light energy की help से नहीं बना सकते क्योंकि light है ही नहीं क्योंकि light है ही नहीं तो sir energy तो खाना किसकी help से बनाएं? sir खाना बनेगा chemical energy की help से याद करिए biological classification में भी बताया था ठीक है chemical energy जो inorganic compound होते हैं उनके oxidation से जो energy प्राप्त होती है उस energy को बोलते है chemical energy तो chemical energy की help से जो खाना बनाएंगे उनको बोलते हैं chemo autotropic bacteria तो समुंदर में photo autotropic bacteria नहीं मिलते वो bacteria नहीं मिलेंगे जो light energy की help से खाना बनाएंगे क्योंकि light की availability बहुत कम है deep sea में तो वहाँ जो autotrops मिलेंगे उनको chemo autotropic bacteria बोलते हैं इनी को chemo synthetic bacteria बोलते हैं number of tropic level increase, stability of food chain decrease तो जैसे जैसे tropic level का number बढ़ेगा जो सबसे आखरी में होगा उस पर energy बहुत कम आएगी तो बच्चो जादा tropic level भी नहीं होने चाहिए जादा tropic level होने की वज़े से food chain की जो stability होती है वो कम हो जाती है ठीक, यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई next है आपका types of food chain next जो आपका जाएगा वो आपका जाएगा types of food chain तो आप heading डालिए types of food chain types of food chain ठीक यह हो गई है आपकी heading हमने डाल दी है आप भी चाहे तो डाल सकते है ठीक, यहाँ हमने line कीची है और यहाँ लिखा है हमने grazing food chain और यहाँ हमने लिखा है detritus food chain तो यहाँ आपने लिखा है grazing food chain और यहाँ आपने लिखा है detritus food chain दिहान से समझेगा grazing food chain और detritus food chain देखिए ये है आपका प्लांट ठीक प्लांट को खाया ग्रास उपर ने इसको खाया रॉग ने रॉग को खाया स्नेक ने और स्नेक को खाया बर्ड ने ठीक तो ये आपका हो गया है अब आप ध्यान से मेरी बात को समझेगा ध्यान से मेरी बात को समझेगा ग्रेजिंग फूड चेंड प्लांट के पास एनरजी कहां से आएगी सन से आएगी तो ग्रेजिंग फूड चेंड के अंदर प्लांट फोटो सिंथेसिस के लिए क्या यूज करेगा सियो टू लेगा और क्या लेगा वाटर लेगा तो ये आपके कैसे कंपाउंड हो गए है इन औरगैनिक कंपाउंड हो गए है तो इनको यूज करके जो प्लांट होगा इनको कौन यूज करेगा इनको यूज करेगा आपका प्लांट और क्या बनाएगा फूड बनाएगा फूड को बोलते हैं ग्लूकोस ग्लूकोस शायद और गैनिक कमपाउंड है तो ग्रेजिंग फूड चेन में अगर कोई आपसे प ku expand किस में convert हो रहा है grazing food chain में inorganic compound organic compound में convert होता है plants के द्वारा यहां energy का जो source होता है वो sun होता है यहां पर source of energy जो है वो sun है तो ये जो मैंने आपको बताई है चेन ये terrestrial ecosystem में बताई है कहां बताई है terrestrial ecosystem के अंदर बताई है अगर मैं एक aquatic ecosystem में बात करूं grazing food chain की aquatic ecosystem में बात करूं तो बच्चो phytoplankton होगा इसको खाएगा zooplankton, zooplankton को खाएगी छोटी मचली और छोटी मचली को खाएगी large fish तो ये phytoplankton भी sun की जो energy है उसको utilize करके खाना बनाएंगे तो ये आपके कैसे होते है, producer होते है तो grazing food chain में inorganic compound, organic compound में convert होता है पहली चीज, यहाँ energy का जो source है वो आपका sun होता है तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा तो अब जड़ा detritus food chain देखिए, detritus food chain जो है वो start होती है किस से detritus से, मतलब dead part से यह food chain start होती है यहाँ energy का source sun नहीं होता, sun is not source of energy जैसे मैं आपको कहूँ, आपके पास है detritus आपके पास dead part है, ठीक है आपके पास क्या है, dead part है इसको किस ने खाया, इसको detritus ने खाया मतलब इसको खा लिया, अर्थवाम ने या फिर इसके उपर add करेंगे कौन, decomposer अर्थवाम क्या हुआ, सर अर्थवाम तो detritus वोरस हुआ इसको खा लिया छोटी चड़िया ने इसको खा लिया बड़ी चड़िया ने तो यहाँ पर energy का जो source है, वो आपका sun नहीं है और इसके अंदर क्या present होगा, इसके अंदर present होगा complex organic compound जब इसके ऊपर डेट्री वोरस और डिकंपोजर एक्ट करेंगे तो complex organic compound कनवर्ट हो जाएगा लास्ट में simple inorganic compound के अंदर यहाँ inorganic compound organic compound में convert होता है डेट्राइटिस food chain में organic compound inorganic compound में convert होता है यहाँ energy का source detritus है, यहाँ energy का source sunlight नहीं है अब आप मेरे को खुद बताईए, आप अपने घर के आसपास जो भी आप देख रहे हो रोड पे घूमने जाते हैं, हाँ बेटा वो कह रहा था ना घर से बाहर निकलना पड़ता है अब निकल घर से बाहर जब तुम एक घर से बाहर निकलते हो तो आसपास आप कैसा environment जादा देखते हो टेरेस्टेल जादा देखते हो या equity जादा देखते हो बताओ जड़ा, आपके आसपास पेड़ पौदे आप देखते होंगे, पड़ोस की खिड़की में जागते होंगे आपको बाहर कैसा environment जादा देखता है, बताईए कैसा environment जादा देखता है, बताईए बताईए, बताईए आप कहोगे सर, terrestrial जाधा दिखता है बिलकुल सही terrestrial जाधा दिखता है ठीक है अभी यह नहीं सर, मैं तो मुंबई में रहता हूँ ठीक है, वहाँ एक जगहे पर समुंदर है वह बात अलग होगयए, जनेरल मैं जनेरल बता रहा हूँ ठीक है अगर मैं आपको बोलता हूँ कि टेरिस्टियल इको सिस्टम आपको जादा दिखता है तो टेरिस्टियल इको सिस्टम है आपका आसपास तो यहाँ डेटराइटर्स भी आपको जादा दिखेगा यहाँ पर डेटराइटर्स जादा दिखेंगे आपको डिकम्पोजर भी जादा दिखेंगे तो टेरिस्टियल इको सिस्टम में आपको इतने पेड़ पहुदे आपको डेड़ पार्ट भी जादा मिलेगा डिकम्पोजर भी जादा मिलेंगे तो टेरिस्टियल इको सिस्टम म energy का जो major flow होगा major flow of energy in terrestrial ecosystem किस food chain के थ्रू होगता है बताईए जड़ा किस food chain के through terrestrial ecosystem में energy का flow ज़ादा किस food chain के through होता है grazing food chain या detritus food chain बताइए बताइए और अगर कोई पूछे तो कहना हम आए है aquatic ecosystem में energy का जो flow है, वो mainly grazing food chain के तुरू है लेकिन terrestrial में energy का जो flow है, वो आपका detritus food chain के तुरू है इतना सारा dad part खटा होता रहता है, ठीक है क्या लिख रहा है, वहां husband wife, अरे दिवाने, अभी से husband wife, पहुंस तो जा पहले अभी तो मुम्फली है बेटा अरे दिवाने मुम्फली का दाना है अभी से husband wife केल रहा है अरे तो यहां तक आपको समझ में आ गया है तो यह तो बहुत ही अच्छी बात है अब मुझे आप बताओ कि इस अर्थवाम को इस अर्थवाम को हे अर्थवाम हाँ तुम्हे खाने के लिए स्नेक आए है इस अर्थवाम को स्नेक खा सकता है तो अर्थवाम can be eaten by snake अर्थवाम can be eaten by snake इसका मतलब यह हो गया अर्थवाम किसका मेंबर है अर्थवाम मेंबर है डी एफसी का डेटराइटर्स फूड चेन snake किसका मेंबर हुआ snake मेंबर हुआ किसका जी एफसी का इसका मतलब इसका मतलब डी एफसी और जी एफसी चेन आपस में related है इसका मतलब ये हो गया both chain are interrelated both chain are interrelated बचो यहां तक की पढ़ाई समझ में आई तो एक बार हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए यहां तक की पढ़ाई आपको सम्मान में आई तो एक बार हमारे सम्मान में आप yes लिख दीजिए और जितने भी बच्चे बैटे हैं सब को lecture खतम होने के बाद एक comment करना है और जन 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 मानस तक इस lecture को पहुचाना है कि कितना प्यारा कितना छोटा और कितना effective और कितना conceptual lecture है नीट expected question बेटा एप में मिलेंगे काफी सारे chapters के दे चुका हूँ आज भी किसी ने किसी chapter के provide करा हूँगा कौकरोज, क्रो ये omnivores हैं ठीक है ये कुछ भी खा सकते हैं कुछ भी omnivores वो होता है जो किसी भी ट्रॉपिक लेवल पर जा सकता है वो हर भी वोरस भी हो सकता है वो primary carnivores भी हो सकता है, secondary carnivores भी हो सकता है, वो कुछ भी खा सकता है वो हर भी वोरस भी हो सकता है और carnivores भी हो सकता है उसको omnivores बोलते है अब human जो है, वो आपका primary consumer भी हो सकता है, human शाकाहरी भी होता है, human meat भी खाता है, वो secondary consumer भी हो सकता है, वो tertiary consumer भी हो सकता है, तो human कैसा है? human omnivorous है, ऐसे ही एक insectivorous bird है, जब वो seed खाती है, जब वो शाकाहरी की जिन्दिकी जीती है, तो ये bird आपका हर भी वोरस होती है, जब ये bird insect खाती है, तो ये bird कarnivorous होती है, इसका मतलब एक ही चिडिया दो different tropic level को share कर सकती है, अगर वो insect खा रही है, तो ये चिडिया कार्णी वोरस वाले ट्रॉपिक लेवल पर आएगी, अगर ये चिडिया सीड खा रही है, तो ये हर भी वोरस वाले ट्रॉपिक लेवल पर आएगी, इसका मतलब एक organism दो different tropic level को share कर सकता है, standing crop और standing state, standing crop से भी neat में question आया है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, किसी एक area में, माल लीजिए ये एक area है, ठीक है, और यहाँ पर आपके बहुत सारे plants है, ये देखिए, तो एक particular area में, एक particular area में, एक particular time में, इन plants के द्वारा, ठीक है, एक particular area में, एक particular time में, इन plants का जो total organic matter होगा, ठीक है, ये जो total organic matter, जिसको आप, बायो मास भी बोल सकते हैं, ठीक है, जिसको आप, जिसको आप, living matter भी बोल सकते हैं, ठीक, अब आप देखिए, किसी area में, इन total plant का जो organic matter है, जो बायो मास है, जिसको मैं living matter भोल रहा हूँ, उसको बोलते हैं standing crop, उसको बोलते हैं standing crop, और standing crop और जो organic matter होता है, उसको मेजड किया जाता है, in terms of dry weight, मतलब इसमें पानी नहीं होना चाहिए, dry weight के terms में ही क्यों measure किया जाता है, fresh weight के terms में क्यों नहीं measure किया जाता, dry weight plus water is equal to fresh weight, dry weight plus water is equal to fresh weight, तो कोई भी organic matter से dry weight की terms में ही क्यों measure किया जाता है, fresh weight की terms में क्यों नहीं measure किया जाता, क्योंकि different different season होते हैं, उन different different season में moisture content vary करता है, तो moisture content की वज़े से कौन सा weight change हो सकता है, dry weight या fresh weight लिख के बताईए, during different season, the moisture content is vary, तो कौन सा weight है जो change हो सकता है, जो variation शो कर सकता है, dry weight या एक लिख रहा है break up देंगे, अरे घोड़े, अभी से break लेगा क्या, अरे दिवाने, दुख जा थोड़ी देर मेरे भाई, बिल्कुल सही, तो fresh, तो dry weight plus water is equal to fresh weight, तो कोई भी organic matter है, उसको measured किया जाता है dry weight की form में, क्यों, because, because, हसलो थोड़ा सा हसलो हो, हसने, हसने की बात है हसलो, because, हसना चाहिए, stress release करना चाहिए, हसो, because, fresh weight can be vary due to, fresh weight can be vary due to, बिल्कुल, headphone लगाई है, और हसी है, can be vary due to, different, moisture content, ठीक, किसी area पर, किसी area पर, आपका, किसी area पर, यह आपका एक area है, इस area में, आपका, यहाँ आपका organic matter की बात की थी, यहाँ पर आपका, non-living material, एक area में, जो आपके non-living material प्रेजन्ट होते हैं, उसको बोलते हैं standing state, उसको आप बोलते हैं standing state, बचों यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई है, तो आप एक बार हमारे सम्मान में, सभी लोग yes लिख दीजिए, यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई, तो आप सब लोग हमारे सम्मान में yes लिख दीजिए, यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई, तो आप yes लिख दीजिए, ठीक है, इसको इन और्गैनिक माटेरियल भी बोल सकते हैं इन और्गैनिक ठीक है तो यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आ गई है अब हम आगे चलेंगे तो यहां पर यह होमवर्क है आपके लिए मुलस का टैड़ पोल मौस्किटो लारवा प्राइमरी कंजूमर है रट्टा माल लेना तोड स्पाइडर लिजर्ड सेंटी पेट्स इंसेक्टी वोरस बर्ड हाइडरा फ्रॉग सम फिशेस सेकेंडरी कंजूमर है स्नेक बड़ी मच प्रश्ली टर्श्री कंजूमर है टाइगर लायन पैंथर फैलकन पीकॉक टॉप का निवोरस रट्टा माल लेना फूड वैब फूड वैब क्या होता है इसको भी देखिएगा ठीक है सर इतने सारे चैनल बना दिये हैं क्या क्या देखें कई चैनल तो तुने भी बनाई होंगे घर पे वहां भी कुछ देखता होगा यहां पर देख अब ग्रास को माउस भी खा सकता है ठीक अब आउल माउस को भी खा सकता है आउल फ्रॉग को भी खा सकता है स्नेक फ्रॉग क भी ख़ा सकता है snake bird को भी ख़ा सकता है ठीक यह hawk rabbit को खा सकता है यह hawk mouse को खा सकता ह वहुप सनेक को खा सकता है तो food web में बहुत सारी food chain आपस में inter link होती है food web में एक organism के पास खाने के option अप्शन होते हैं कि या तो यह खाओ या तो यह खाओ या यहां मूँ मारो या यहां मूँ मारो ठीक है तो फूड़ वैब में एक और गैनिजम पर खाने के काफी सारे आप्शन होते हैं as compared to food chain तो many food chain interlink to form food web तो बताओ ज्यादा stability कहा है फूड़ चेन में या फूड़ वैब में फूड़ के ऑप्शन है फूड़ की चॉइस है स्टेबिटी ज्यादा है मैंनी फूड़ चेन इंटर लेंक तो फॉर्म नेटवर्क और फूड़ वैब तो यहां पर किसी एक पर्टिक्लर और गैनिजम पर डिपेंडेंस नही होती है आजाओ अब लास्ट टॉपिक है इकोलोजिकल पिरामिड लास्ट टॉपिक है आपका इकोलोजिकल पिरामिड पूरा focus करना एकदम basic से बताऊंगा और इतना खतरनाग pyramid कराऊंगा कि आपको तो मज़ा ही आ जाएगा और in the end क्या चाहिए concept चाहिए और concept तो मिली रहा है और मज़ा भी मिलेगा ठीक है चलिए सर ecological pyramids क्या होते हैं अब ecological pyramids के अंदर producer herbivorous और carnivorous को आप represent करते हैं in the terms of number biomass and energy तो जब यह definition बताए जाती है तो बच्चे को समझ नहीं आता तो मैं बच्चे को यह बोलता हूँ कि एक बार मुझे एक example से समझाने दे फिर तुझे ecological pyramid समझ में आएगा ecological pyramid ए graphical representation है जहां पर producer herbivorous और carnivorous को energy की terms में या फिर number की terms में या फिर आपका biomass की terms में हम express करते हैं तो मैं एक example से आपको समझाता हूँ पहला टाइप लिया मैंने pyramid of number बच्चो pyramid of number मैं आपको समझाओंगा grassland ecosystem में तो आप एक grassland ecosystem में जाओगे तो आपको बहुत सारे क्या दिखेंगे सबसे जादा क्या दिखेंगे घास मतलब ग्रास दिखेंगे अब grass को खाने वाले rabbit दिखेंगे अब ऐसा तो नहीं होगा कि भाई उस grassland में rabbit का number जादा है बड़ ग्रास कम है नहीं ग्रास आपको जादा मिलेंगे हाँ मैं देता हूं दूँगा expected question दूँगा पर काफी सारे chapters की दे पूरा का पूरा focus करना अच्छे से focus करना ठीक है अजय मुझे चेक कर आज उसका सब सबसे जदा मिलेंगे grassland ecosystem में इनको खाने वाले rabbit थोड़े कम उसको खाने वाले fox कम और उसको खाने वाले lion कम तो जैसे जैसे आप उपर की तरफ जा रहे हो तो higher tropic level पर जो lion है उसका number कम है lower tropic level पर जो organism है उसका number जादा है higher tropic level पर जो organism है उसका number कम है तो इसका number जादा है इसलिए नीचे का जो base है जो चौड़ाई है जो चौड़ापन है वो जादा है base broad क्यूं है क्योंकि grassis का number जादा है जो top है जो apex है वो narrow क्यूं है क्योंकि lion का number कम है तो ये pyramid तुमें कैसा दिख रहा है खाड़ा दिख रहा है upright दिख रहा है straight दिख रहा है तो लिख दीजिए सभी लोग कैसा दिख रहा है खड़ा दिख रहा है upright या फिर आप बोलेंगे straight अब किसी ने आपसे कहा कि कि पिरामिड ओफ नंबर एक्वेटिक एको सिस्टम में कैसा होता है अब एक्वेटिक एको सिस्टम में phytoplankton का नंबर जादा है इनको खाने वाले जू प्लैंटेंस का नंबर थोड़ा कम है इन पे फीड करने वाली छोटी मचलियों का नंबर थोड़ा और कम है इन पे फीड करने वाली बड़ी मचलियों का नंबर और कम है तो जैसे जैसे आप higher tropic level पे जा रहे है नंबर कम होता जा रहा है इसलिए apex narrow है और broad जो है broad जो है वो जादा है broad जो है वो जादा है पता नहीं क्या मांग रहे हैं कहीं अपने में लगे वे हैं तो equity ecosystem में भी pyramid of equity ecosystem pond pyramid of number खड़ा है अप right है और straight है तो कोई आप से pyramid of number पूछे grass land में और equity ecosystem में upright है और straight है अब tree ecosystem में किताब में तीन तरह की possibility है देखिए tree ecosystem अगर कोई आप से पूछे कि tree ecosystem में पिरामिड ओफ नंबर एक्सप्लेंड करिए पिरामिड ओफ नंबर एक्सप्लेंड करिए ठीक ट्री एक पेड़ है जो अकेला खड़ा है एक पेड़ पे काफी सारी चिडियां है और हर चिडियां पर काफी सारे पैरसाइट है तो पेड़ तो एक ही है उन पर several birds है उन चिडियों पर बहुत सारे पैरसाइट है इसका मतलब इनका नंबर सबसे जादा है और पेड़ का नंबर एक है यह less in नंबर यह more in नंबर तो बच्चों यह हो गया आपका कैसा लेटा मतलब यह हो गया है inverted ठीक दूसरा टाइप ट्री को सिस्टम में एक पेड़ है एक पेड़ पर बहुत सारे रीड़ खाने वाली चिडियां है मतलब हर्भी वोरस बर्ड है ठीक हर्भी वोरस बर्ड ट्री है एक उस पे बहुत सारी हर्भी वोरस बर्ड हर्भी वोरस बर्ड पर जो हर्भी वोरस बड़ को खाने के लिए hawk, hawk का नमबर लेकिन हर भी वोरस से कम है, hawk वाली चिडिया का नमबर हर भी वोरस बड़ से कम है, तो कैसा शेप आया, spindle शेप आया, तो tree ecosystem में आपको inverted मिल सकता है, जब ये possibility हो, tree ecosystem में आपको spindle मिल सकता है, जब ये possibility हो, tree है, उस पर बहुत सारी च चिडिया को खाने के लिए कुछ आपके hawk है, तो आपका हो गया है spindle shape, एक पेड़ है, ये आप से NCRT में पूछा गया है, इस चीज को questions की form में लिखा है, और आप से पूछा है कि बताओ कैसा होगा, देखिए, एक पेड़ है, ठीक है, एक पेड़ पर बहुत सारे insect है, ठ ठीक है, और इन insect पर खाने के लिए कुछ चिडियां है, और उन चिडियों पर खाने के लिए बहुत कम चिडियां है, तो पेड़ है एक, ये है insect, बहुत सारे, उन पर चिडिया का नंबर कम, और लाज चिडिया का नंबर और कम, तो ये भी more or less आपका spindle shape जाएगा, यहां तक की बढ़ाई आपको समझ में आई तो, अरे दिवाने, तेरे भाई की class है, yes लिख दे, यहां तक की बढ़ाई समझ में आई, तो yes लिख दे, यहां तक की बढ़ाई समझ में आई, तो yes लिख दो, ठीक है अब नेक्स्ट है पिरामिड ओफ एनरजी तो बच्चों नेक्स्ट आपका क्या है नेक्स्ट है आपका पिरामिड ओफ एनरजी तो पिरामिड ओफ एनरजी में आप देखिए जब आप एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में जाते थे तो एनरजी आपकी decrease होती थी, तो energy decrease होती थी, मतलब यहां सबसे दादा energy है, यहां सबसे energy कम है, यहां सबसे दादा energy है, तो जो lower tropic level पर होगा, वहाँ energy सबसे जादा होगी, जो सबसे उपर tropic level पर होगा, वहाँ energy कम होगी, इसलिए यह narrow है, यह broad है तो वो कौन सा पिरामिड है जो हमेशा खड़ा रहेगा वो है पिरामिड of energy always straight और upright लेकिन पिरामिड of number usually upright होता है but it can be inverted but it can be inverted तो बच्चो पिरामिड of number जो होता है usually upright होता है अगर आप से कोई पूछे कि पिरामिड of number usually generally कैसा होता है तो आप कहेंगे upright but it can be inverted or spindle shape लेकिन वो कौन सा पिरामिड है वो कौन सा पिरामिड है जो आपका हमेशा खड़ा रहता है वो है पिरामिड of energy पिरामिड of energy always upright always upright always upright never ever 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 कभी भी इनवर्टेड नहीं होगा लास्ट है पिरामिड of biomass पिरामिड of biomass बच्चो ग्रास लेंड एको सिस्टम में पिरामिड of biomass बताईए बई जिसका नंबर जादा है मैं एक ग्रास्टेंड इको सिस्टम में गया वहां मुझे बहुत सारे ग्रास दिखे तो जहां ग्रास इतने सारे हैं तो इनका बायो मास भी सबसे जादा होगा रैबिट का नमबर थोड़ा कम है तो BioMass थोड़ा और कम हुआ फोक्स का नमबर कम तो BioMass और कम हुआ लाइन का नमबर सबसे कम तो इसका BioMass सबसे कम हुआ इसलिए यहाँ पर टॉप आया और यहाँ पर ब्रॉड आया तो पिरामिड ओफ BioMass Grassland इकोसिस्टम में अगर कोई पूछे तो कहना upright है और straight है अपराइट है और straight है ट्री इको सिस्टम में pyramid of biomass क्या होगा एक पेड का वजन जादा होगा एक पेड का वजन जादा होगा उस पे जो छोटी छोटी चड़िया बैटी है बले ही चड़िया का नमबर जादा था लेकिन उन चड़ियों क वजन तो कमी होगा ना एक पेड का बायो मास जादा है एस कंपेर टू बर्ड्स और पैरासाइट का बायो मास और कम हो गया तो कैसा हुआ अपराइट हुआ और straight हुआ तो अगर कोई आप से पूछे कि ट्री इको सिस्टम में ये वाला नमबर के टरम्स में कैसा था चेक कर अमिड़ औफ ईजवली अपराइट होते हैं बाट इट्कैन भी इन्वकर इणर इन्वकर देखिए। और इकोसिस्टम एक विटिक ecosystem में phytoplankton's का biomass कम है लेकिन जो बड़ी मचली है उसका biomass जादा है बड़ी मचली खुद सोचो phytoplankton's तो microscopic होगा और वो biomass ठीक है आपका बड़ी मचली कितना जादा बायो मास है ठीक ऐसा क्यों है देखिए देखिए पाइटो प्लैंक्टन्स का lifespan छोटा होता है बट फाइटो प्लैंक्टन्स का reproductive rate fast होता है दियान चाहिए गाइटो प्लैंक्टन्स का lifespan छोटा है बट reproductive rate fast है तो फाइटो प्लैंक्टन्स कम टाइम में जल्दी जल्दी multiply करेंगे तो जब फाइटो प्लैंक्टन्स कम टाइम में जल्दी जल्दी multiply करेंगे तो several generation of phytoplankton is available for one जूप्लैंक्टन्स तो several generation of phytoplankton's eaten by zooplankton's so biomass of zooplankton increase and so on small fishes zooplankton's की काफी सारी generation खाएंगी तो small fishes का weight बढ़ेगा ठीक तो इसलिए आपका lifespan short है reproductive rate fast है so many generation of phytoplankton consumed by zooplankton so it's biomass increase तो ये आपका कैसा हुआ ये आपका inverted हुआ बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार हमारे सम्मान में यसर लिख दीजिए एक बार आप हमारे सम्मान में यसर लिख दीजिए तो यहां तक की पढ़ाई अगर आपको समझ में आई तो आप यसर लिख दीजिए तो बच्चों अब हम एको सिस्टम के पी वाई क्यू कोश्टन को डिसकस करेंगे ठीक है एक एक करके पूरा डिटेल में हम इसको देखेंगे तो आईए ज़रा हम स्टार्ट करते हैं जी पी पी और बच्चों जी पी पी का मतलब होता है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडेक्टिविटी एक प्लांट संलाइट को यूज़ करके respiration में तो जो चीज बचती है उसको बोलते है net primary productivity तो आप से पूछा था कि R यहां पर क्या है तो R है आपका respiratory loss decomposition is a process in which the detritus is degraded into simple substance by microbes decomposition एक process है in which the detritus is degraded into detritus किसको बोलते थे detritus आप बोलते थे dead part of plant और animal को इसको simple substance में microbes degrade करते हैं पहले इनके ओपर detritory forus add करते हैं earthworm और आपके add करते हैं decomposer और यह इसको convert कर जेते हैं complex organic compound को simple organic compound में then simple inorganic compound में पहला सही है decomposition is faster if the detritus is rich in lignin नहीं बेटा faster नहीं होगा slow होगा मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर lignin और काइटिन होते हैं तो decomposition का जो rate होता है वो आपका slow हो जाता है तो statement one is correct है और statement two is incorrect है detrivorus breakdown detritus into small particle बच्चो detrivorus में example क्या था example था earthworm तो decomposition का जो first step होता है वो होता है fragmentation of detritus जिसमें एक large complex organic compound जो है detritus detritus का जो fragment size है वो बड़ा है उसको छोटे-छोटे fragments में तोड़ा जाता है detrivorus के द्वारा और इस process को आप बोलते हैं fragmentation अब इसमें कुछ पार्ट है जो अब आपका नई NCRT में नहीं रहा ठीक है तो कुछ उसमें उस तरीके से दिया है तो आप चाहें तो पी ए आर फोटो सिंथेटिक active radiation capture by plant तो total light जो plant के पास थी less than 50% light photosynthesis में अवलेबल थी और उसमें से भी 2 से 10% energy और light plant उसमें से भी 2 से 10% light plant utilize करते हैं food बनाने में जिसको आप पी पी बोलते हैं तो बच्चो इसका answer C से जाएगा fourth यह देखिए यह आपके syllabus में है यह वाला portion अब उतना यह देखिए ठीक है अब मैं आपसे पूछता हूँ productivity of ocean तो D का आपका जाएगा one मैंने आपको बताया था ठीक है D का आपका जाएगा one मैंने ocean की productivity आपको बताई थी terrestrial की भी मैंने आपको बताई थी ठीक है और a का जाएगा two ठीक है 70% आपका dissolve है ocean में और B का जाएगा आपका third तो आपका option जाएगा option fourth which of the following statement is not correct pyramid of biomass in C is generally upright सी में upright नहीं होता है बच्चो आपका inverted होता है phytoplankton phytoplankton को कौन खाएगा आपका zooplankton खाएगा ठीक है तो यह देखिए यह है phytoplankton यह है zooplankton यह small fish यह large fish तो straight नहीं है inverted है तो यह आपका गलत हो गया pyramid of energy always upright correct है pyramid of number in grassland ecosystem correct है grassland ecosystem में pyramid of number जो होता है upright होता है कैसा होता है upright होता है तो आप चाहें तो यहाँ पर देख सकते हैं grassland ecosystem में grass साधा होंगे lion कम होंगे तो कैसा हुआ upright हो गया तो यह आपको समझ में आ गया होगा in the equation gpp minus r is equal to npp r r है आपका respiratory loss r है आपका respiratory loss ठीक आगे बढ़ते हैं match the tropic level with their correct species बच्चों सबसे आसान आप पकड़ लीजिए grass grass क्या है grass है first tropic level तो c का जाएगा s c का जाएगा s सबसे असान पकड़िए काई को risk लें grass को खाएगा rabbit तो second tropic level आपका जाएगा b का r b का r जब दो मिल गए हैं तो बाकी दो आही जाएंगे तो आपका जाएगा option fourth option fourth in relation to आप देखिए productivity पे कितने questions है productivity and decomposition बहुत important है ठीक है in relation to gross primary productivity and net primary productivity of ecosystem which are the following schedule gross primary productivity is always more than net primary productivity बिल्कुल सही है बच्चो क्योंकि क्योंकि NPP plus respiratory loss is equal to GPP total energy जो NPP से जादा ही होगी यह correct है gross primary productivity and net productivity one and same यह आपका गलत हो गया दोनों सेम नहीं होती है अलग-अलग होती है there is no relationship between gross primary productivity and net primary productivity आप relation देख सकते हैं relation है यह गलत हो गया gross primary productivity is always less than the net primary productivity नहीं less नहीं है आपका यह आपका more हो गया है ठीक है और always भी नहीं बोलेंगे हम अब एक topic होता था ecological succession ठीक है जो अभी आपको पढ़ाया नहीं जाता है ठीक है तो यहां more आपका आएगा यह आपका गलत हो गया तो आपका answer जाएगा option first which of the following statement is incorrect energy content gradually increase from first to fourth tropic level बच्चों first to fourth tropic level तो first tropic level क्या है lower tropic level है और fourth क्या है higher tropic level है तो बच्चों जब आप lower tropic level से higher tropic level में जाते हैं तो energy increase नहीं होती है energy आपकी decrease होती है answer हमें मिल गया number of individual decrease from first tropic level to fourth tropic level यह आपका सही है पिरामीड of number में आपने देखा energy content decrease यह भी सही है biomass decrease from first to fourth tropic level यह भी सही है the rate of decomposition is faster बताइए कहां पर कौन से वो दो factor है जो आपका rate of decomposition faster in the following factor except except बच्चो warm and moist environment होगा तो decomposition fast होगा aerobic condition होगी तब भी decomposition fast होगा ठीक शुगर या nitrogenous compound होंगे आपके या amino acid होगा तब भी fast होगा rich in lignin नहीं बच्चो यह lignin और काटिन होता है तो decomposition slow होता है तो आपका answer जाएगा option third आपका answer जाएगा option third which one of the following ecological pyramid is generally inverted कौन सा pyramid है जो आपका generally क्या है inverted है बच्चो pyramid of energy आपको पढ़ाया था always खड़ा always upright pyramid of number in grassland upright pyramid of biomass in sea phytoplankton zooplankton यह होगा आपका inverted ठीक तो आपका answer जाएगा d which type of ecological pyramid would obtain with the following data बच्चो primary producer आपका primary producer सबसे नीचे वाला का वजन सबसे कम है 10 gram है फिर वजन और बढ़ गया 60 gram फिर वजन और बढ़ गया 120 gram तो आप देखिए inverted है और inverted कहां मिलता है inverted pyramid biomass ठीक है आपका a quietic ecosystem भी आप बोल सकते हैं तो आपका answer जाएगा option first which ecosystem has maximum biomass ठीक बताएए जरह which ecosystem has maximum biomass क्या answer आपका जाएगा which ecosystem has maximum biomass लेक है pond है grassland है forest है पताइए सबसे ज़्यादा biomass आपका कहां मिलेगा सबसे ज़्यादा आपका मिलेगा forest ecosystem में तो सबसे ज़्यादा आपका जो मिलेगा वो मिलेगा आपका forest ecosystem के अंदर ठीक है presence of plant arranged in a well-defined vertical layering depending on their height can be seen in बताइए क्या जाएगा presence of plant जहां आपको बहुत अच्छी diversity मिलेगी कहां पर आपको एक बहुत अच्छी तरीके से diversity मिलेगी कहां आपको बहुत अच्छी से stratification मिलेगा बताइए ट्रोपिकल सवाना ट्रोपिकल rain forest grassland कहां मिलेगा ट्रोपिकल rain forest के अंदर डाइवर्सिटी अच्छी होती है तो यहां आपको बढ़िया सारी की सारी चीजे मिल जाएंगी फिर आप आगे चलेंगे दा प्राइमरी प्रेड्यूसर आप दा डीप सी हाइडो थर्मल वेंट बच्छो डीप सी हाइडो थर्मल वेंट वो रीजन थे जहां पर लाइट की अवलिबिलिटी नहीं थी इसका मतलब कि जब वहां पर ओटो ट्रॉप्स फोटो ओटो ट्रॉप्स नहीं मिलेंगे तो वहां पर आपके कीमो सिंथेटिक बैक्टेरिया मिलेंगे जो कौन सी एनरजी युटिलाईस करके खाना बनाएंगे यह आपकी केमिकल एनरजी को युटिलाईस करके खाना बनाएंगे ठीक है तो आपका आंसर जाएगा option fourth term ecosystem बताइए term ecosystem दी थी आपके tanslay ने ठीक है term ecosystem दी थी आपके tanslay सापने वेच वन एफ फॉलोईंग इस characteristic feature of cropland ecosystem क्रॉप्लेंड एको सिस्टम कैसा एको सिस्टम था बच्चो मैनमेड एको सिस्टम था बताया था और मैनमेड एको सिस्टम के अंदर आपकी जो जैनेटिक डाइवर्सिटी होती है बताया था वो बहुत कम मिलेगी क्योंकि एक नैच्छल एको सिस्टम में डाइवर्सिटी ज of organic matter during photosynthesis आप देखिए productivity और decomposition से questions जादा है अच्छे से पढ़के जाना बेटा इस topic को ठीक है अच्छे से पढ़के जाना इस topic को ठीक है in an ecosystem the rate of production of organic matter during photosynthesis total को बोलते हैं gross primary productivity vertical distribution of different species occupying different level बचो vertical distribution आप forest में जाओगे तो bottom में आपको क्या मिलेंगे bottom में आपको forest में grass मिलेंगे hubs मिलेंगे थोड़े height पर आपको क्या मिलेंगे shrubs मिलेंगे और top में आपको मिलेंगे tree तो top में किनकी height होगी tree और bottom में आपको मिलेंगे grass और herbs तो आपकी layers बन गई vertical layering को आप क्या बोलते है vertical layering को आप बोलते है stratification the mass of living material at a tropic level बच्चों living material की बात की है at a tropic level at a particular time तो अगर मैं organic matter की बात करूँ या biomass की बात करूँ या living material की बात करूँ या dry weight की बात करूँ organic matter की बात करूँ biomass की बात करूँ living material की बात करूँ तो आप standing crop बोलते है अगर मैं inorganic part की बात करूँ किसी area पर किसी आपके घर के पीछे एक area है उस area में कितना inorganic material है, इसको standing state बोलते हैं, कितना organic part है, इसको standing crop बोलते हैं, most animals that live in deep oceanic water, ठीक है, deep ocean के अंदर आपके ज़्यादातर मिलेंगे, डेटरी वोरस, deep ocean में आपके consumer ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है, वहाँ photosynthesis करने वाले लोग कम मिलेंगे, वहाँ light कम आती है, तो वहाँ consumer ज़्यादा मिलेंगे, वो लोग मरेंगे, तो उनके ओपर add करने वाले डेटरी वोरस आपके ज़्यादा मिलेंगे, if 20 joule of energy at producer level, producer level पर है 20 joule of energy, तो तोते के पास, मोर के पास कितनी energy जाएगी, इस पर जाएगी 2, इस पे जाएगी 0.2, इस पे जाएगी 0.02, ठीक है, तो बीस से गई 2.2.02, तो बच्चों आपको कैसा लगा, एक बार आप कमेंट करके जरूर बताईएगा, ठीक है, और पढ़ाई करते रहिएगा, stress बिलकुल भी मत लिएगा, समय बहुत कम रह गया है, ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करिए, ईश्वर पर विश्वास रखिए, stress बिलकुल मत लिजिएगा, जो भी होगा, अच्छा ही होगा, इश्वर ने आपके लिए अच्छा ही सोचा है, आप सिरफ मेहनत करते रहिएगा, ठीक है, और बाकी सब आप इश्वर पे छोड़ दीजिए, मैं मानता हूँ कि समय अब थोड़ा कम रह गया है, लेकिन आप बिलकुल भी परेशान नहीं होएगा, अपनी हेल्थ का ख्याल लखिएगा, ठीक है, ठैंक यू सो मच.